Hello dear student, welcome. तो नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं हम लोग Impact Of Job satisfaction। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छे से समझाता हूँ। तो जॉब satisfaction और डिससेटिस्फेक्शन, जॉब से खुश रहना या नाखुश रहना, has strong impact on the organisation. ये सब कंपनी पे डिपेंड होता है। They have strong impact on organisation bottom line, profit and loss. अगर एम्प्लॉय जॉब सेटिस्फाई रहेगा, खुश रहेगा ना, कंपनी को प्रॉफिट होगा। एम्प्लॉय डिससेटिस्फाई है जॉब से तो कंपनी को प्रॉफिट बहुत कम होने का चांस है। तो एक टेबल है, इसके थ्रू समझाता हूँ तुम लोगों को। तो इधर दिए लगा कंस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव, एक्टिव, पैसिव, है ना, ऐसा वर्ड लिखा है। तो इसमें चार स्टेज दिए है, एक्टिव, वॉइस, नेग्लेक्ट, लॉयल्टी। तो सबसे पहले अभी हम लोग बताएंगे एक्टिव। कंस्ट्रक्टिव का मतलब होता है कंस्ट्रक्टिवली बहुत अच्छा इफेक्ट आना, पॉजिटिव। डिस्ट्रक्टिव मतलब नेगेटिव। एक्टिव, एक्टिवली मतलब दिल से काम करना, दिल से रे, पैसिव मतलब ऊपर ऊपर से, मन नहीं है, ज़बरदस्ती, ओके, जबरन। तो आ जाओ। तो एग्जिट क्या होता है? This is an active destructive. Active भी हो रहा है, डिस्ट्रक्टिव भी हो रहा है, मतलब वो दिल से क्या कर रहा है, काम कर रहा है। मतलब जैसे कि the employ either quit the organisation और लुक फॉर न्यू पोजीशन। मतलब वो सोचता है कि मैं जॉब छोड़ दूँ और नया पोजीशन इनसाइड और आउटसाइड, मतलब उसी कंपनी में या तो टॉप में लगूँ या कोई और कंपनी में। एग्जिट, ये एक्टिव क्या करता है, डिस्ट्रक्टिव, मतलब एक्टिव मतलब दिल से वो राजी है नेगेटिव काम देने के लिए, है ना, सिंपल एकदम मस्त समझा दिया। मतलब उसको काम करना पसंद नहीं है, मतलब डिस्ट्रक्टिव मतलब नेगेटिव होता है और दिल से वो काम करना पसंद नहीं करता। सोचता है कि मैं बाहर जाके किधर मरूँ, इधर कंपनी में छोड़ के मतलब नहीं, कंपनी इतना काम करके कुछ देती नहीं। शॉर्ट में समझा दिया, ओके। वॉइस, इसमें क्या होता है, this is an active constructive response. इसमें employ attempt to improve condition. Active मतलब दिल से वो कुछ अच्छा करना चाहता है, कंस्ट्रक्टिव मतलब पॉजिटिव ना, राइट। दिल से वो कुछ अच्छा करना चाहता है कंपनी के लिए, जो भी प्रॉब्लम है सॉल्व करना चाहता है, ताकि कंपनी को, कंपनी से मोहब्बत करता है, ये वॉइस उठाता है, अच्छा लिख रहे। एक होता है loyalty, this is passive constructive. Passive का मतलब होता है नॉट दिल से, एंड कंस्ट्रक्टिव मतलब अच्छा। Means the employ himself does not nothing but waits for condition to improve. मतलब वो कुछ करने की कोशिश नहीं करेगा, बस दुआ करेगा कि सब अच्छा हो जाए। He has full faith and trust in the management and protect them from external criticism. मतलब मैनेजमेंट पे ट्रस्ट करता है, मतलब कुछ करेगा नहीं पर अच्छा सोचता है। और ये नेग्लेक्ट, ये बहुत डेंजर होते हैं भाई, ये सबसे खतरनाक होते हैं। This is a passive destructive, इसका दिल तो है नहीं और ये डिस्ट्रक्टिव काम करता है, मतलब बेकार। The employ gradually withdraws himself from the job, job पे से वो हट जाता है या नहीं करता या ढिल्लापन करता है। And allow the condition in the organisation to go from bad to worse. वो चाहता है कि कंपनी अच्छ-, अच्छे से बर्बाद हो जाए। ही रिमेन एब्सेंट, कम मेहनत करेगा, reports late to work and so on, मतलब नकली इंसान है। ऐसे कंपनी में लोग को निकाल देना चाहिए जो कंपनी को कुछ सोचता ही नहीं अच्छा, तो इस ऐसा रख के मतलब नहीं है। तो ये तुमको समझा देने का था, राइट। तो एग्जिट में क्या होता है, एक्टिव होता है, और डिस्ट्रक्टिव मतलब डिस्ट्रक्टिव मतलब उसको बाहर जाने का, वॉइस मतलब अच्छे के लिए काम उठा रहा है, और लॉयल्टी मतलब होता है वो कुछ करेगा नहीं पर जो भी है कंपनी के लिए दुआ करेगा, सब मैनेजमेंट संभालेगा। ये तो बहुत डेंजर लोग, मैंने समझा ना। तो job satisfaction and employee response, मस्त में टेबल डायग्राम बना देंगे, तुम्हारा काम अच्छे से हो जाएगा, राइट। तो ये तुमको कॉन्सेप्ट समझाने का था, राइट, अलग अलग तरीके से समझा दिया था, और भी आंसर तुमको समझा दूंगा ईजी लैंग्वेज में मिल जाएगा। ओके, थैंक यू।